जैम आताती दोस्तों कैसे हैं आप सब comment box में हरर महादेव लिखना ना भूलिएगा आज में 2024 जुलाई में जितने भी ग्री आरंब संसकार है उन सभी के मुहरत आपके साथ सेयर करने वाले हूँ हिंदु धर में सभी शुभकारे जैसे ग्री प्रवेश मुंडन संसकार जन्यों संसकार विवा इत्यादी सुभ मुहरत में ही किये जाते हैं यहां तक की घर की नियुँ रखने के लिए भी मुहरत देखा जाता है माना जाता है अगर आप ग्रिह आरंब संसकार सुब मुहरत में करते हैं तो घर बनाने में आपको कोई दिक्कत नहीं आती जब घर बन कर तयार हो जाता है और घर में आप निवाश करने लगते हैं तो उसी घर में आपको सुख और सांती मिलती है अगर आप ग्रिह आरंब या एक सुप मोहरत ज़रूरी देख लें अगर आप जिसने गर को खरीदा है जिसने फ्लेट funding हर नगा ना चाहता है तो जो भी घर का मुख्या होगा जिसके नामीड Nh couple उसी के जाती लगन के अनुसारी उसी के रासी के अनुसारी आप ग्रिह आरंबसंसकार का मुहरत देखे जो यह मैं आपको मुहरत बता रहे हूँ यह सभी रासी वालों के लिए है यह मुहरत मैं आपको पंचान के नुसार बता रहे हूँ अगर आप चाहें तो अपने नजदी की किसी पंडित या फिर जोतिसी के साथ इस मुहरत को साजा कर सकते हैं ग्रेप रवे से रिलेटेड मैंने बहुत सारी वीडियोज बना हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्टिन बॉक्स में मिल जाएगा उसे भी जरूर देखिएगा तो चली जान लेते हैं जुलाई में घर की निव रखने का सुब मुहरत कौन-कौन से होने वाले हैं पहला सुब मुहरत 3 जुलाई 2004 दिन बुधवार का देखा जा रहा है आसाड मास कृष्णपक्ष 12 सीति ती रहेगी और रोहिनी नचेतर रहेगा दुसरे सुब मुरत 7 जुलाई 2024 दिन रविवार का है आसाड मास सुकलपक्ष दुत्यतिती रहेगी और सत्विसन नचतर रहेगा तीसरे सुब मुरत 11 जुलाई 2024 दिन गुरवार का है आसाड मास सुकलपक्ष पंचमिति थी पूर्वा फालवनी नचतर रहेगा नेश्ट सुब मुहरत 17 तारिक दिन बुधवार का है आसाड मास सुकलपक्ष एकादसिती ती रहेगी और अनुराधन अच्छतर रहेगा 22 जुलाई 2024 से शावन का सोमवार व्रत आरंब हो रहा है शावन मास सुरू हो रहा है और शावन मास के जितने भी शोमवार व्रत पड़ेंगे उन सभी में आप ग्रिय आरंब सज़कार बिना मुहरत देखे आसानी से कर सकेंगे 23 जुलाई से लेकर के 27 जुलाई तक पंचक लगेगा इन पाच दिनों में कोई भी सुब और धार्मिक कारे नहीं किये जाएंगे नेक्स्ट सुब मुरत 29 जुलाई 2024 दिन सोमवार का पड़ेगा शावन मास क्रिष्ण पक्ष नौमी तिती है और भरनी नच्चतर रहेगा नेक्स्ट सुब मुरत 31 जुलाई 2024 दिन बुधवार का देखा जा रहा है शावन मास क्रिष्ण पक्ष एकादसी तिती रहेगी और रोहिनी नच्चतर रहेगा आई होप आपके लिए विडियो इंफोर्मेटीव रहा हो हर हर महादेव